Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. दोस्तों, इंतज़ार खत्म, शिक्षकों के 5000 पदों पर इसी माह भर्ती शुरू होगी। दोस्तों, ये कैसी भर्ती है? कोई फ्रेश रिक्रूटमेंट दोस्तों नहीं है। उत्तर प्रदेश में बेसिक शिक्षा परिषद के नियंत्रणाधीन जो परिषदीय प्राथमिक विद्यालय है, वहाँ पे 69000 असिस्टेंट टीचर्स का रिक्रूटमेंट दोस्तों गतिमान रहा है। दो चरणों की काउंसलिंग में दोस्तों शिक्षक भर्ती किए जा चुके हैं, उन्हें स्कूल भी आवंटित हो गया है। अब उनकी सैलरी भी दोस्तों फाइनल हो रही है। ऐसी स्थिति में ये 5000 पद दोस्तों कौन से हैं? वाकई ये 5000 जो पद हैं उसी 69000 शिक्षक भर्ती में 5000 ऐसे पद हैं जिन पे शिक्षक दोस्तों काउंसलिंग के लिए नहीं आए। सीधी सी बात है, काउंसलिंग के लिए नहीं आए तो ये पद खाली रह गए। इसके अलावा कुछ ऐसे भी पद हैं जो कि डॉक्यूमेंट में किसी भी प्रकार का त्रुटि रहा, अभिलेखों में विसंगति की वजह से जो उम्मीदवार रहे उनका कैंडिडेचर यानी उम्मीदवारी कैंसिल करनी पड़ी, तो ये एब्सेंट और जिनका कैंडिडेचर कैंसिल हुआ वो जो सीट वैकेंट हुई उन्हें जोड़ करके सीटों की जो वास्तविक संख्या है वो दोस्तों अभी क्लियर हो जाएगी। बट एक अनुमानित यहाँ पे जो फिगर है, जो पेपर बयां कर रहा है कि 5000 पदों पर इसी माह भर्ती दोस्तों शुरू होनी है। 69000 शिक्षक भर्ती की वेटिंग सूची से दोस्तों ये पद भरे जाने हैं। इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पे ये है कि ये कोई फ्रेश रिक्रूटमेंट नहीं है। 69000 शिक्षक भर्ती जो कि ऑलरेडी प्रोसीडिंग्स में रही है, गतिमान रही है, उसी की वेटिंग सूची है, उसी सूची से ये पद भरे जाने हैं। कोरोना संक्रमण के कारण काउंसलिंग दोस्तों दो चरणों में पॉसिबल है और अगर हम बात करें तो अभी अंतिम रिक्तियों पर नहीं पहुंचा है विभाग। 69000 भर्ती में 4000 पद रिक्त रह गए हैं, वहीं 1133 पद एसटी वर्ग के खाली रह गए हैं। एसटी वर्ग के पद एससी वर्ग से भरे जाने हैं, जिस पर न्याय विभाग को फैसला लेना है। वहीं अन्य जिलों से भी भर्तियों के संबंध में बेसिक शिक्षा अधिकारियों से प्रमाण पत्र मांगा गया था। अगले हफ्ते तक सभी जिलों से प्रमाण पत्र मिलने के बाद रिक्तियों की सही गणना हो पाएगी। अभी दोस्तों जब ये सर्टिफिकेट आ जाएगा यानी पचहत्तरों जनपदों से, तो ही आप मान के चलो एक्चुअल फिगर कितना है, यानी मोर देन 5000 तो दोस्तों इसे रहना ही है, इसमें आप निश्चिंत रहो।
तो दोस्तों बात करते हैं लखनऊ से विशेष संवाददाता दोस्तों कवर कर रहे हैं हिंदुस्तान जॉब्स के शीर्षक से। सरकारी प्राइमरी स्कूल में जल्द पाँच हज़ार से ज़्यादा शिक्षकों की भर्ती की शुरुआत होगी। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बचे हुए पदों पर ये भर्तियाँ होनी हैं। इसका आदेश जल्द ही जारी किया जाएगा। कोरोना संक्रमण के कारण इसकी काउंसलिंग दो चरणों में की जा सकती है। शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा पास अभ्यर्थियों की मेरिट सूची से ये पद भरे जाएंगे। इसका प्रस्ताव शासन को भेजा जा चुका है। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के बचे हुए इन पाँच हजार पदों पर भर्ती के लिए वेटिंग सूची से अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के लिए बुलाया जाएगा। मई के दूसरे पखवाड़े में इसका आदेश जारी हो सकता है। दोस्तों सेकेंड वीक ऑफ मई, ये मई का जो दूसरा पखवाड़ा है, तो आप मान के चलो कि पंद्रह मई के बाद ये आदेश दोस्तों जारी हो जाएगा, ऐसी संभावना जताई जा रही है। आदेश के बाद ही भर्ती के लिए आवेदन पत्र लिए जाएंगे और काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग दोस्तों ऑफलाइन होगी, ऑनलाइन काउंसलिंग नहीं होनी है। बस यहाँ ये एक बात देखी जा रही है। और जहाँ पर ज़्यादा रिक्तियाँ होंगी वहाँ पर दो से तीन चरणों में काउंसलिंग होगी। एक वक्त पर पाँच से ज़्यादा अभ्यर्थी नहीं बुलाए जाएंगे। दोस्तों ये कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी का जो संक्रमण का दर है वो बहुत ही तेज़ है। उसको मद्देनज़र रखते हुए कैंडिडेट को दोस्तों जॉब तो मिले ही, लेकिन उनके जीवन की रक्षा हो, सुरक्षा हो, ऐसी स्थिति में जो प्रोटोकॉल है उसे फॉलो करना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ बात हो रही है कि एक मर्तबा केवल पांच अभ्यर्थी ही बुलाए जाएंगे। दोस्तों देरी हो जाए अच्छी बात है, लेकिन जो तरीके से, व्यवस्था से, अनुशासन से पूरे प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए चीज़ें हों, ये इम्पोर्टेंट है। तो इस ढेर सारी खुशखबरी के साथ आज के लिए दोस्तों इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन, आशा ही नहीं पूरा विश्वास है कि आपको अच्छा लगा होगा। यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पर कमेंट करें। लेकिन अगर आप EDUCATIONAL INSIGHT BY Ajay P Dubey नामक चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो दोस्तों प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.